नमस्कार आप देख रहे हैं लाइव लगातार और मैं हूँ रजनीश इन दिनों जहारखंड में बारिश की रवईया बहुत ही उदास है जिसके कारण खेती करने वाले किशानों को काफी समस्या का सामना करना पड़ रहा है आप मेरे पिछे देख पा रहे होंगे कि किसान किस प्रकार खेती करने के लिए अप नल कूप से पानी पटाने का काम कर रहे हैं क्योंकि बिछड़ा इन लोग लगा चुके हैं बिछड़ा लगाने के बाद बारिश नहीं हुई और सुखा पड़ रहा है धर्ती भी फट रही है तो आप देख सकते हैं तस्वीरों के माध्यम से किस प्रकार से यहाँ पर धान लगाने के लिए किसान तयार है लेकिन बारिश नहीं हो पा रही है बारिश नहीं होने के कारण अभी तक धान को बोया नहीं जा पाया है आईए हम किसानों से बात करते हैं उनसे जानते हैं कि आखिर क्या-क्या समस्या उत्पन हो रही है और इस वर्स की खेती कैसे वो करेंगे हमारे साथ मौजूद है यहाँ पे एक किसान जो खेती करने के लिए पानी पटाने का ब्यवस्था कर रहे हैं हम इनसे जानते हैं कि क्या समस्या आ रही है सबसे पहले हम आपका नाम जानना चाहेंगे आपका नाम क्या है रमेश मातो रमेश जी आपको खेती करने में क्या समस्या आ रही है और बारिस की रवया को देखते हुए आप लोगों ने आगे की प्लानिंग क्या की है प्लानिंग तो कुछ नहीं है का जिससे वगर विद्धान का खेती बीना उपर वाला पानी नहीं आएगा तो फेती नहीं पराबवर हो पाता है तो नलकूप से क्या खेती हो पाईगी? जिस तरह से खेती करना महंगा होता जा रहा है अगर बारिस नहीं होती है तो आपको किन समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है अच्छा घर में खाने के लिए पूरा हो जाता है इससे कोई विसेस फाइदा आपको नहीं होता है हमारे साथ एक और किसान मौझूद है हम उनसे बाते करते हैं पूछते हैं कि क्या समस्याओं उत्पन हो रही है हाँ आपका क्या नाम है सोमा उराओं सोमा उराओं क्या समस्याओं अभी उत्पन हो रही है खेती करने में खेती करने के लिए तो बहुत बड़ी समस्या उत्पन हुई है क्योंकि वारिस नहीं हो रहे है वारिस नहीं होती है तो खेती नहीं हो पाती है और खेती लहीं हुआ तो यहां का किसानों का जीवन बिल्कुल दैनिय स्थिती की और कगार में चला जाता है धीरे धीरे और उन किसानों को रजारी काम के लिए उन्होंने बहुत सा समस्या का मुसीबत को जहलना पड़ता है अब बारिष कब तक आ जाएगी तो आप लोगों का काम चल जाएगा देखिए बारिष तो लग लग हम को उमीद है कि बारिष यह सावन महीना आते सावन स्टार्ट करेगा तो बारिष उमीद है आ जाएगा बारिष सावन महीना में अगर सावन महीना में 15 दिन सावन में आपने इनको सुना सावन के 15 दिनों तक अगर बारिश नहीं होती है तो खेती 45 परसेंट ही हो जाएगा जिस पर काफी संकट हो सकता है हमारे साथ इस वक्त मौझूद है विर्षा क्रिसी विश्विद्यालाई के क्रिसी मौसम बैज्यानिक डॉक्टर रमेश कुमार हम इनसे जानेंगे कि क्या इस वर्ष का मौसम और बारिश कैसा होगा और किस तरह की स्थितियां पैदा होंगी सर हम ये जानना चाहते हैं कि जार्खंड में इस वर्ष खेती की स्थिति क्या होगी क्यूंकि मौसम की जो रवया है बारिश की जो देखा जा रहा है वो बहुत ही कठोर रवया माने तो बारिश अपना रही है इस विशे पर क्या हो सकता है कि जार्खंड की खेती जहारखन के परिपेक्ष में जदी हम देखें तो यह सही है कि इस बार जहारखन में मौसून आने के बाद बहुत कम बारिस हुई है और जदी हम पूरे जहारखन को एक के यह मिले तो पचास परतिसत से अधिक ही कमी है बर्सापात की कमी 50% से अधिक है और ऐसा देखा जा रहा है कि अभी तक लोग रोपा बहुत तेजी से चलता था लेकिन इस बर्स उपरी भूमी का बुआई भी बहुत जीलों में नहीं है हलाकि ऐसा नहीं कि पूरे का पूरे प्रदेश दो तीन जीले ऐसे हैं जैसे लोहरदगा और सराय केला वहाँ पर सामान बारिस के लगभग बराबर है लेकिन बाकी जीलों की स्थिति अच्छी नहीं है किसानों का बीचरा जो लगाए थे वो 20 दिन से अधिक हो गया और बीचरा को भी अब बचाने की बात हो रही है हम लों का किसानों के लिए सुझाओ जा रहा है कि कम से कम बीचरा को बचा के रखे सिचाई की सुविदा रखे पहले भी हम लों का सुझाओ गया था कि बीचरा वैसे ही जगह पर लगाए जहां पर सिचाई की सुविदा हो ताकि मनसुन की विशेश परिस्थिती में हम उसको सिचाई करके बचा सके सामाने तया तो 22 दिन का बिचरा ही उपयुक्त होता है लेकिन विकट परिस्थिती में जदि वह 22 दिन से 30 दिन तक भी चला जाता है और लगाते हैं तो विशेश छती नहीं होती है फसल हो जाता है रुख-रुख के चुकी बारिस आ रही है और बारिस कम हो रही है तो उपरी भूमी में जहां जो लोग किसान के फसल की सिदी बुआई किये थे जिसमें मक्का है उरद है स्वयबीन है रहर है तो ये सब फसल का छोटा छोटा पौधा दिख रहा है और कम बारिश होने की स्थिति में ये सूखे नहीं है ये बचे हुए हैं हाँ इनका जो ग्रोथ होना चाहिए जिस रफ्तार से उतना तेजी से ग्रोथ नहीं हो रहा है चुकि नमी उतनी अच्छी नहीं है तो जदी अब हम लोग किसान को यही सजेस्ट कर रहे हैं कि आगे जो आप धान के लिए सोच रहे हैं बिचरा को बचा के रखे और जैसे ही पानी की स्थिति में सुधार होता है तो पहले नीचली भूमी को ही उस बिचरा से लगा ले और जो मध्यम भूमी है उसमें धान की सीधी करने से भी मिला जुला के फसल के उपज में कोई विशेश नुकसान नहीं होता है हां हां देख भाल थोरा करना पड़ता है लेकिन उसमें लागत भी कम है लागत भी कम है इसलिए किसान को अब सिधी बुआई ही एक मात्र अप्सन बच गया है जो धान के लिए करेंगे तो अभी के परिपेक्स में हम लोग यही कह सकते हैं कि जारखन के लिए तोरा सा वेट वाच भी जरूरी है कम पानी तो हो रही है दान की रुपाई तो नहीं हो रही है तो लेकिन जैसे ही कुछ सुधार होता है तो वो बुआई करें और बिचरा जो है नीचली भूमी में लग सरwick अभी जहां पर कम बारिस होने पर भी पानी मिल जाता है सर एक प्रस्ण है कि मुखिएता यहां पर धान की खेती को देखा जाता है जहारकण में तो सर धान की खेती इस वर्ष कैसी होगी क्या सुखार घोसीत होगा या सामाने रहेगा जिस तरह कि अभी परस्थितियां उत्पन हो रही है जगह पर नहीं लगाते तो सुख्या फिर से वह बुगाई करेंगे तो जितना आच्छादन होना चाहिए उतना आच्छादन तो नहीं होता है लेकिन यह मान लेना आज के डेट में ही कि आगे एकदम सुखार हो जाएगा यह गलत है हम लोग बहुत साल देखें हैं कि अर्ली आपने बैज्यानिक जी को सुना कि अभी घबराने की ज़रुत नहीं है आसा रखे बारिस होगी खेती खराप नहीं होगी ऐसा यह अनुमान लगाते हैं आगे की खबरों के साथ आप बने रहें लाइफ लगातार के साथ